नमस्कार दोस्तों, Insurance Technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहां आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ Insurance की जानकारी Insurance प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज मैं बात करने वाला हूं LIC के तीन Best children plan के बारे में। यदि आप भी अपने बच्चों के लिए LIC की एक अच्छी पॉलिसी लेना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो में काम की जानकारी और गाइडेंस जरूर मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि हर किसी की जरूरत अलग-अलग है और साथ ही साथ सबकी सोच भी अलग होती है, इसलिए आपके लिए बेस्ट पॉलिसी वही है जो आपकी सोच के अनुसार आपकी जरूरत को पूरा करे। तो पहली पॉलिसी है जीवन लक्ष्य टेबल नंबर 933। जैसा इसका नाम है वैसी ही यह पॉलिसी है। जीवन का कोई भी ऐसा फिनेंशियल लक्ष्य जिसे आप रहें या ना रहें हासिल करना चाहते हैं तो यह पॉलिसी आपके लिए है। इस पॉलिसी को बीमा धारक अपने बच्चे की उम्र और जरूरत के अनुसार जितने पॉलिसी पीरियड के लिए लेते हैं उसके अंत में इसकी मैच्योरिटी मिल जाती है। जीवन लक्ष्य पॉलिसी की खास बात यह है कि इसमें प्रीमियम वेवर की इनबिल्ट कवरेज है, जिसके तहत पॉलिसी पीरियड के दौरान यदि अभिभावक को कुछ हो जाता है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो इस पॉलिसी के अंतर्गत फ्यूचर के सारे प्रीमियम माफ हो जाते हैं और समय पर मैच्योरिटी का भुगतान भी हो जाता है। इतना ही नहीं, बीमा धारक जब इस दुनिया को छोड़कर जाते हैं उसके बाद सम इंश्योर्ड का 10% हर साल फैमिली को पॉलिसी की मैच्योरिटी पूरी होने तक मिलता है। मतलब यदि पॉलिसी का सम इंश्योर्ड 10 लाख है तो हर साल 1 लाख मिलेगा। यदि सम इंश्योर्ड 20 लाख है तो फैमिली को हर साल 2 लाख रुपए मिलेगा और यह मैच्योरिटी पूरे होने के पहले तक मिलेगा। और जब पॉलिसी की मैच्योरिटी होगी तो उस समय पर मैच्योरिटी भी मिल जाएगी। जीवन लक्ष्य पॉलिसी 18 वर्ष से लेकर 50 वर्ष की आयु के व्यक्ति के लिए उपलब्ध है। पॉलिसी पीरियड 13 वर्ष से लेकर 25 वर्ष तक उपलब्ध है। आप अपनी जरूरत के हिसाब से इसका चुनाव कर सकते हैं। इस पॉलिसी में जितने का पॉलिसी पीरियड लेंगे उससे 3 वर्ष कम समय तक आपको प्रीमियम का भुगतान करना होगा। यदि 35 वर्ष के व्यक्ति इस पॉलिसी को 10 लाख के सम इंश्योर्ड और 25 वर्ष के पॉलिसी पीरियड के साथ लेते हैं तो इसके लिए उनको तीन हजार छह सौ सतहत्तर रुपए का प्रीमियम हर महीने भरना होगा और यह प्रीमियम उन्हें 22 साल तक भरना होगा और पॉलिसी पीरियड के अंत में उन्हें लगभग 26 लाख रुपए की मैच्योरिटी मिलेगी। यहाँ पर फिर से इस बात को समझ लें, आप रहें या ना रहें यह मैच्योरिटी जरूर मिलेगी और ना रहने पर प्रीमियम माफ हो जाएगा और मैच्योरिटी पूरे होने के पहले तक नॉमिनी को हर साल एक लाख रुपए भी मिलेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यह पॉलिसी ही कन्यादान पॉलिसी के नाम से भी जानी जाती है। दोस्तों, इस वीडियो में सभी प्लान की पूरी जानकारी दे पाना संभव नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट की बेनिफिट बता रहा हूं। आपको जो भी प्लान सूटेबल लगे उसकी डिटेल वीडियो देखें, उसके बाद ही अपना निर्णय लें। जो दूसरी पॉलिसी है वह है LIC की जीवन तरुण पॉलिसी, जिसका टेबल नंबर है नौ सौ चौंतीस, नाइन हंड्रेड थर्टी फोर और यह पॉलिसी 90 दिन के बच्चे से लेकर 12 साल के बच्चे के लिए उपलब्ध है। यह पॉलिसी बच्चों की हायर एजुकेशन और दूसरी जरूरतों को पूरा करने के उद्देश्य से डिजाइन किया गया है। यह एक मनी बैक पॉलिसी है, जिसके अंतर्गत बच्चे की उम्र जब 20 वर्ष पूरी होती है तो मनी बैक मिलना शुरू होता है और बच्चे की उम्र 24 वर्ष पूरे होने तक हर साल मनी बैक मिलता है और उसके बाद जब बच्चे की उम्र 25 वर्ष पूरी हो जाती है तो इस पॉलिसी की मैच्योरिटी मिल जाती है। LIC की जीवन तरुण पॉलिसी के अंतर्गत आपको मनी बैक सम इंश्योर्ड का कितना प्रतिशत चाहिए इसका चुनाव करना होता है। आपको मनी बैक सम इंश्योर्ड का पांच प्रतिशत चाहिए, दस प्रतिशत चाहिए, पंद्रह प्रतिशत चाहिए या मनी बैक नहीं चाहिए, इसका चुनाव आपको पॉलिसी लेते समय करना होता है और उसी के अनुसार सर्वाइवल बेनिफिट का भुगतान होता है। यदि अभिभावक अपने बच्चे के लिए जीवन तरुण पॉलिसी लेते हैं तो इस पॉलिसी के साथ प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर जरूर लें, ताकि पॉलिसी पीरियड के दौरान यदि अभिभावक के साथ कुछ अनहोनी हो जाती है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो ऐसी परिस्थिति में इस पॉलिसी के सारे प्रीमियम माफ हो जाएं और बच्चे को समय पर मनी बैक और मैच्योरिटी भी मिल जाए। यदि 35 वर्ष का अभिभावक अपने न्यू बॉर्न बेबी के लिए जीवन तरुण पॉलिसी लेते हैं, सम इंश्योर्ड के रूप में 10 लाख रुपए का चुनाव करते हैं और उन्होंने सम इंश्योर्ड के 10% का मनी बैक का ऑप्शन चुना है तो उन्हें प्रीमियम वेवर राइडर के साथ हर महीने लगभग तीन हजार आठ सौ सत्तर रुपए का प्रीमियम भरना होगा। और जब बच्चे की उम्र 20 वर्ष पूरी हो जाएगी तो बच्चे को 1 लाख रुपए का पहला मनी बैक मिलेगा और यह लगातार 5 साल बच्चे की उम्र 24 वर्ष पूरे होने तक मिलेगा, यानी कि टोटल 5 लाख का मनी बैक मिलेगा। उसके बाद जब बच्चे की उम्र 25 वर्ष पूरी होगी, बीस लाख पचहत्तर हजार रुपए की मैच्योरिटी मिलेगी, यानी कि टोटल रिटर्न हुआ पच्चीस लाख पचहत्तर हजार रुपए। इस पॉलिसी की पूरी जानकारी के लिए इस पॉलिसी की डिटेल वीडियो जरूर देखें। तीसरी पॉलिसी है child money back plan, table number 932। LIC का चाइल्ड मनी बैक प्लान 90 दिन के बच्चे से लेकर 12 साल के बच्चे के लिए उपलब्ध है। यह पॉलिसी बच्चों की हायर एजुकेशन, शादी और बढ़ते बच्चों की अन्य जरूरतों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। यह एक मनी बैक पॉलिसी है जिसके अंतर्गत बच्चे को 3 बार मनी बैक मिलता है। पहला मनी बैक जब बच्चे की उम्र 18 वर्ष पूरी होती है, दूसरा मनी बैक जब बच्चे की उम्र 20 वर्ष पूरी होती है और तीसरा मनी बैक जब बच्चे की उम्र 22 वर्ष पूरी होती है तो मिलता है। और हर बार मनी बैक के रूप में सम इंश्योर्ड का 20% मिलता है। और उसके बाद जब बच्चे की उम्र 25 वर्ष पूरी हो जाती है तो पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है। यदि अभिभावक अपने बच्चे के लिए चाइल्ड मनी बैक प्लान लेते हैं तो इस पॉलिसी के साथ भी प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर जरूर लें।
यदि 35 वर्ष के अभिभावक अपने न्यू बॉर्न बेबी के लिए चाइल्ड मनी बैक प्लान लेते हैं और सम इंश्योर्ड के रूप में 10 लाख रुपए का चुनाव करते हैं तो उन्हें प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर के साथ हर महीने लगभग तीन हजार छह सौ इकहत्तर रुपए का प्रीमियम भरना होगा। जब बच्चे की उम्र 18 वर्ष, 20 वर्ष और 22 वर्ष पूरी होगी तो हर बार 2 लाख रुपए का मनी बैक मिलेगा, यानी कि टोटल 6 लाख का मनी बैक मिलेगा। उसके बाद जब बच्चे की उम्र 25 वर्ष पूरी होगी तो उन्नीस लाख पचहत्तर हजार की मैच्योरिटी मिलेगी, यानी कि टोटल रिटर्न हुआ पच्चीस लाख पचहत्तर हजार रुपए। इस पॉलिसी की पूरी जानकारी के लिए इस पॉलिसी की डिटेल वीडियो जरूर देखें। इस वीडियो से जुड़ा यदि आपके पास कोई सवाल है प्लीज उसे कमेंट बॉक्स में लिखें। आपको कौन सी पॉलिसी अच्छी लगी प्लीज कमेंट करके बताएं और मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं प्लीज कमेंट करके बताएं। इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें और सबसे महत्वपूर्ण, यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दें और ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं वह तुरंत आप तक पहुंच जाए। और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।